पिछले क्लास में आप एक कोस्चन देख रहे थे और कोस्चन को बनाने का तरीका थोरा लंबा चोड़ा था उस कोस्चन को शौर्टली भी बनाय जा सकता है और दूसरे कोस्चन में भी उस चीज़ को अपलाई किया जा सकता है तो थोरा आप समझ लिजी इसको नोट करके आपको एक रेडिमेट फॉर्मुला लेखना है फॉर्मुला है के टू बाई के वन यह बडाबर होता है नियू टू दी पावर डेल्टा टी बाई टेन के वन अब सांत हो जाएए हल्ला क्यों कर रहे है हाँ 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 है नहीं निक्तास तर रेगलर चले गए यहीं जहां लगता तो नहीं ने पढ़ा पढ़ा ना निकल के बाद करते हैं देखिए के वन जो है यह इनिसियल रेट कॉंस्टेंट है यानि रेट कॉंस्टेंट एट टेंपरेचर टी वन और के टू क्या है फाइनल रेट कॉंस्टेंट मतलब रेट कॉंस्टेंट एट टी टू तो इसको हम लोग बोल सकते हैं इनिसियल रेट कॉंस्टेंट और यह है फाइनल रेट कॉंस्टेंट नियो को तो आप जानते ही हैं क्या है यह टेंपरेचर कॉंस्टेंट और यह जो डेल्टा टी है यह है चेंज इन टेंपरेचर जब भी आप किसी भी चीज का चेंज निकालते हैं तो हो फाइनल मैनस इनिसियल होता है जैसे पिछला कॉस्टेंट जो आपको दिया गया था टेंपरेचर को कहा से कहा तक राइस किया गया था 10 डिगरी सी 100 डिगरी सी तक तो फाइनल टेंपरेचर 100 हुआ इनिसियल टेंपरेचर 10 हुआ डिफरेंस निकालेंगे तो 100 minus 10 करेंगे कितना जाएगा 90 तो अब जो question आप पिछला किये थे उस question को हम इस method से solve करते हैं देखिए क्या है इस उतार लिए गया उतारिए पहले पिछला दिन जो question हम लोग कर रहे थे उसको हम बना रहे हैं अब इस method से आगे बढ़ रहे हैं उस question का ये second method होगा temperature coefficient का value क्या दियावा था उस question में 2 set था 2 था ना तो 2 किसका value भाई है new का new का value दो और temperature को rise किया गया है 10 degree से 100 degree सी तक तो यहाँ पर delta T का value कितना 100 minus 10 यानि यह कितना हो गया 90 पूछ क्या रहा है आपसे आपसे पूछ रहा है how many times the rate constant of reaction increases मतलब rate constant कितना times बढ़ जाएगा तो इस equation के हिसाब से आपको क्या पूछ रहा है K2, K1 या क्या पूछ रहा है K2 by K1 पूछ रहा है ऐसे समझे यदि आप ये लिखा हुआ देखते हैं इसका क्या मतलब समझते हैं इसका यही मतलब है ना कि K2 जो है वह K1 का दो गुना है यदि हम K1 को इधर ले ले तो K2 by K1 बड़ा बर दो इसका मतलब यही वार है कि K2 by K1 यदि हम निकालने तो पता चल जागा कि K2 कितना times जादा है यानि आपसे पूछा जा रहा है K2 by K1 अब आप उस फॉर्मूला पर सॉल्म कर देजे क्या था फॉर्मूला K2 by K1 is equal to new to the power delta T by 10 K2 by K1 ही आपको निकालना है तो K2 by K1 is equal to new कितना है 2 to the power 9 T by 10 यह हो जाएगा 2 to the power 9 और इसका अपसॉल्म करेंगे ता जाएगा पॉछा बारा तो यहाँ पर K2 बड़ाबर हो जाएगा 512 इन्टु के वन तो जो चीज महां आया था वही चीज यहाँ भी आया तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं 512 times क्या छोड़ दीजिए को सेने छोड़ नगो बनाना क्या जरूरे सॉल्व करने लाइक है सॉल्व कर दीजिए बारा है छोड़ दीजिए लॉक टेबल सभी लोग लाए हैं लिखेंगे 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 the value of rate constant how many times the value of rate constant increases if temperature increases by if temperature increases by 28 Kelvin if temperature increases by 28 Kelvin अच्छा ये 28 Kelvin क्या दिया आपको ये direct delta T दे दिया देखिए इस बार आपको क्या किया ना कि initial temperature और final temperature नहीं दिया आपको direct कह दिया कि किसी reaction में हम 28 Kelvin का temperature increase कर दिया आप सुनिये का ध्यान से आप ऐसे इसको समझे कि मान लीजे कि इनिसियल टेंपरेचर 10 डिग्री सी था तो 28 से यदी बढ़ा दिया तो final temperature कितना हो जाएगा 38 10 था 28 बढ़ाए 38 हो जाएगा तो यहाँ पर T1 T2 का चर्चा ने किया अब ऐसे में कोई ये भी तो मान सकता है कि 20 था हम 28 बढ़ा दिये तो last में कितना हो गया 48 तो इस बास से कोई लेना देना नहीं ये तो direct delta T का value आपको दे दिया अब आगे काम किजिए देखिए बनता है देखिए इस question को जब आप बनाएंगे न तो ये first method पर बनेगा ही नहीं काहे नहीं बनेगा रुक जाएए हम ही बता देते हैं रुक जाए अप लुग मत बनाएए अभी दो तीन question हम बताते हैं फिर धेरे धेरे आप खुझ से बनाने लगिये गए अब पहले हमारी बास सुनिये यदि हम ये आपको बता रहे हैं कि first method से आप इस question को क्यों solve नहीं कर सकते हैं आपको new का value कितना दिया 2.3 और आपको कहता है कि हम temperature को 28 Kelvin से rise कर रहे हैं यानि आपको delta T दे दिया 28 तो delta T को हटा ये first method में तो delta T का कोई बात ही नहीं है मान लीजे initial temperature 10 degree से और उस समय जो rate constant है उसको आप मान लीजे कि ये एक गलत तरीका है हम आपको बता के साबित करेंगे कि ये गलत कैसे हो जाता है इसलिए हम ज्यादा ढंक से इसको लिख नहीं रहे आप इसको लिखिएगा मत मान लीजे initial temperature 10 degree से था जब उसका rate constant कितना था के अब हम इसको करते हैं 20 degree से तो जराब बताइए तो के का value कितना हो जाएगा मतलब ये कितना rate constant कितना हो जाएगा 2.3 के कल 2 के था आज 2.3 के कल new का value 2 था आज तो new का value 2.3 है 30 के पर 30 degree सी पर 4.6 कैसे 4.6 आप बोल रहे हैं फिर 2.3 में 2.3 से multiply होगा अरे जो भिल लिख हो उसमें आप लगातार multiply करते चलेगा अप लगातार पिछला क्लास को पकरे होगा कुछ था क्या भी से पिछला क्लास में 2.3 into 2.3 के हो जाएगा तो जो भी value आएगा वो आएगा फिर जो भी आएगा उसको क्या आएगा ने आएगा अरे जो भी आएगा उसको छोड़िये आप जोके गलत था इसलिए हम उस पर जादा चर्चा नहीं कर रहे हैं अब जाना बताईए कि 40 के पर कितना होगा 40 degrees ही पर कितना होगा ये value जीतना आएगा उसमें हम 2.3 से गुना करेंगे अप याद कि ये जो value आता जा रहा था 2 से multiply होता जा रहा था क्योंकि new का value 2.3 है लेकिन क्या 10 और 40 में difference 28 का है कितना का है 30 का difference कितना रखना है 28 इसका मतलब आप जो यहाँ पर 40 किये हैं इसको आपको क्या करना पड़ेगा 38 और 38 कीजिएगा तब आप ये value बोल ही नहीं पाईएगा क्यों नहीं बोल पाईएगा क्योंकि वो फिर new है नहीं क्योंकि वहाँ पर temperature difference 10 नहीं बलकि 8 है तो ऐ method से आप इस question को solve नहीं कर सकते हैं तो आपको इसके लिए फिर से उठके उसी method पर जाना पड़ेगा मतलब जो second method है formula basis उस पर new का value 2.3 है delta t का value 28 है 28 Kelvin है साइद जो भी है और क्या है पूछ क्या रहा है k2 by k1 यह ना आप से पूछा जा रहा है अब अब आईए k2 by k1 बड़ाबर क्या होता है new to the power delta ty 10 तो यहां से k2 by k1 बड़ाबर new का value 2.3 का power 28 by 10 और जब हम ऐसा करेंगे तो k2 by k1 बड़ाबर हो जाएगा 2.3 to the power 2.8 अब आप देखिए कि आप एक ऐसे calculation में पहुँच चुके हैं जहां पर बिना लॉक के आप solve करना बहुत मुस्तिल होगा बिना लॉक के कोई कौन-कौन आदम इसको solve कर सकते है है इस पॉसिवल आप से इसी लिए lock करिकुलेशन है अभी लॉक का देरे देरे बहुत हार्ड हार्ड करिकुलेशन आएगा अब सुनिया अब आप रुकी है हमको एक बना ले ने दीजिए फिर आप बनाईएगा एक तरीका समझ लोगे न तो बनाना आसान हो जाता है जब इस तरह की बातें हो जाए अब देख बरावर में डीसिमल आके सब चोपट कर दिया है तो ऐसी सिती में क्या कीजिए आप दोनों तरफ लॉग ले लीजिए इक्वल के दोनों साइट लॉग ले लीजिए और जब आप लॉग लेंगे तो यह हो जाएगा लॉग K2 by K1 बरावर लॉग 2.3 का पावर 2.8 यहां से हम लोग लिख सकते हैं लॉग K2 by K1 अब देखो इसको फॉर्मला पर तोरना मत इसलिए नहीं तोरना क्योंकि तुमको K2 या K1 का मान नहीं निकालना है तुमको K2 by K1 ही न चाहिए इसको अलग मत करना जैसा चल रहा है चलने है यहां पर पावर मुल्टिपलए हो जाएगा यह हो जाएगा 2.8 इंटो लॉग 2.3 लॉग देखो यही आसान कर देता है लॉग लेने पर जो लोग लेने के बाद जो पावर होता है वो गुना में बदल जाता है और गुना करके उसको दिकाला आसानी से जा सकता है तो यहां से log k2 by k1 बराबर 2.8 is into log 2.3 का आप तो भीली देखना परेगा आपको आपको याद कीजिए अच्छा यहां कुछ नहीं है तो बगल में 0-0 लिख सकते हैं दसमलव से पहले एक अंक है उसमें एक घटाते थे तो बस्ता था 0 अपने मन से डिसिमल डालिए और 23 का 0 देखिए log टेबल में 23 का 0 देखिए 36 17 यही है क्या अब आप इसको मल्टिप्लाई कर देजिए log k2 by k1 इसको मल्टिप्लाई कर देजिए 1.01 2 7 6 7 तक रखिए डिसिमल के जब आप log एंटी लॉग पर काम कर रहे हो न तो डिसिमल के 4 डिजिट तक जाए उससे ज़्यादा मत लीजिए उससे ज़्यादा का आपको जरुत परेगा ही ने चारे ले लिए काफी है दूगों में काम चल जाता है लेकिन log एंटी लॉग में तो आपको चार चाहिए सुनिए अब यहाँ से k2 by k1 करेंगे यह log इधर जाएगा तो किसमें बदल जाएगा एंटी लॉग में तो यह हो जाएगा एंटी लॉग आफ यह गुना सही है ने 1.0127 अब आप एंटी लॉग याद कीजिए कैसे देखते थे इसमें डिसिमल के पहले काम नहीं होता है इसमें डिसिमल के बाद काम होता है डिसिमल 0,1 का 2 देखिए लॉग टेबल का है तुमारा आज भूल गया देख के बताओ खरा हो के इसको बताने दो चलो खरा हो के बताओ तो एंटी लॉग इसका वेलियू हो को देख के बताओ तो इसका वेलियू क्या देखेगा कई से कैसे निकलेगा हमको बताओ बहुत मजा कर लिया तो पढ़ाय लिखाय के साथ तो थोड़ा पर थोड़ा विसेस ध्यान देना पड़ेगा बोलो कितना आई धर बताओ यहां खराओ के बोलो क्या लिखे 0.1 का देखो 0.1 का क्या देखेगा तो 10.2 का देखेगा कहा है में डिफरेंस यही है में डिफरेंस कि यह है में डिफरेंस कहा ध्यान रहता है जाओ बैठो इसको जब हम यह किये तो इतना 1030 आया अब डिसिमल को प्लेस करना होता है दसमलब से पहले एक है उसमें एक जोड़िये दो दो हमके बाद दसमलब पढ़ेगा आ गया न भेल लिए यहां से यह भेल लिए आया आपको 10.3.0 इतना टाइम से बढ़ जाएगा किसी को भी कुछ भी समस्या हो तो बताईए आप दिकत भी है कहीं अब देखो लॉग और एंटी लॉग का न यह एकदम सिंपल किल्कुलेशन था एकदम प्राइमरी लेवल का यह जो लॉग की में जहां तक बात करूँ अब इसका धेरे धेरे बहुत भारी भारी किल्कुलेशन आ जाएगा से ड़नली से इसलिए थोड़ा ज्यादा ही ध्यान देने की जरूरत है बीना लॉग टेबल के आप एक भी कुस्टन पर काम नहीं कर पाएंगे इसलिए लॉग टेबल आपके पास होना जरूरी है पहले इसको उतार लीजे आप फिर एक कुस्टन देते हैं जिसको आपको खुद बनाना पड़ेगा कलास कहीं बंद तो नहीं हुई है ना आप लोग के कलास चलता रहेगा कलास बंद नहीं कहां छापा परा किनी कहां बागहा में पढ़ते रहता है और दुसरा यहां भी जब पढ़ेगा ना तो बंद करतेंगे जब तक नहीं पढ़ रहा है तो तक पढ़ेए परसासन तो बंद करवा रही है ये तो जाजा के हम लोग को भी रिपोट आ रहा है देखेंगे जब आएगा तो बंद कर देंगे जब तक पढ़ाए होता है पढ़िये लिखे तो अगला कोश्यान इस तरह का और कोश्यान मेलेगा जब यह दे देगे ना assignment उसमें, अब different तरह का question करा देते हैं लिखाओं क्या लिखेंगे the activation energy question है, next question इस question को आपको खुद solve करना है, हम ज़्यादा help नहीं करेंगा इसमें आपकी बस थोड़ा बहुत कर देंगे जहां आपके उलजने का chance है the activation energy and rate constant the activation energy and rate constant of a reaction of a reaction are hundred kilo joule and hundred ऐसे लिख दे रहां यहां पर hundred kilo joule and 3.46 into 10 to the power minus 5 respectively 10 to the power minus 5 respectively at 298 Kelvin at 298 Kelvin calculate the rate constant calculate the rate constant of reaction at 310 Kelvin 310 at 310 Kelvin एक काम करते हैं हम hint कर देते हैं आप solution कीजिएगा ठीक है इधर देखिए हमारी बास सुनिए आपसे question में कहता है कि the activation energy and rate constant of a reaction are दो चीज दिया आपको क्या-क्या activation energy दिया और rate constant दिया और यह temperature कितना कह रहा है 298 Kelvin यानि आपको पहला बार में temperature भी दे दिया आगे एक और temperature देता है आपको और कहता है कि उस temperature पर rate constant निकाली है आप गौर से देखिए 298 से बढ़कर 310 हुआ है temperature राइस कर गया है तो के का मान भी बढ़ जाएगा पहले temperature के के को के 1 कहेंगे और दूसरे temperature के के को के 2 कहेंगे आपको याद है formula log के 2 by के 1 is equal to ये बाइ 2.303R लेकिन इसमें आप उल्जहेंगे थोरा सा और उस उल्जहन को थोरा हम सुल्जहा दें तो आप calculation कर लिजएगा calculation कर लिजए यही समझेंगे कि आप बहुत कुछ कर लिए क्योंकि आप फसिएगा वहाँ पर देखो हमारी तरफ देखो question में activation energy कितना दिया है hundred kilo jule बस बात यहीं फस गई यहाँ इसको तुरत बदलना पड़ेगा जूल में जिस परकार kilo gram को gram में बदलने के लिए thousand से multiply करते हैं ठीक उसी परकार kilo jule को jule में बदलने के लिए thousand से multiply करेंगे और हम इसी को लिख सकते है ten to the power five jule 1000 से गुना करेंगे तो 10 का power 5 हो जाएगा क्या कि नहीं को कोई दिक्कत था इसमें देखे एक और तरीका था यदि question kilo jule में रह गया यहाँ तो आप क्या कीजिए archive value jule में ना रखकर kilo jule में रख दीजिए archive value jule में कितना होता है 8.31 jule per mole per kelvin यहीं नहीं होता है कुछ नहीं कीजिए उस jule को kilo jule में मदल दीजिए jule को kilo jule में मदलने के लिए 1000 से divide कर देगा यानि वो हो जाएगा तब हो जाता value 8.31 by 1000 फिर jule नहीं हो कि हम क्या बोलते kilo jule तो दोनों काम नहीं कर देना है दो में से कोई एक काम करना है यदि आप यहीं पर इसको jule में मदल दीजिए तो वो वैसे रहने दीजिए आपको k1 दिया हुआ है कितना है 3.46 into 10 to the power minus 5 t1 आपको दिया हुआ है 298 आपसे k2 पूछ रहा है एक दूसरे temperature पर और वो temperature कितना है 310 केलवीने में है नरे इस बात का भी विसेज ध्यान रखना परेगा temperature हर हाल में किसमें रहना चाहिए केलवीन में आर का value यदि आप यहाँ पर jule में बदल दीए है तो आर का value होगा 8.31 यहीं होता है jule पर mole पर केलवीन या इसी को हम लिख सकते थे 8.31 बाई 1000 किलो जोल पर mole पर केलवीन और सुनो यही तरह इसी तरह का बात अपलाई हो जाता है केलोरी में और किलो केलोरी में केलोरी में यदि माल लीजे activation energy रहता 100 केलोरी तो आर का value 2 हो जाता यदि वो कीलो केलोरी में होता तो कीलो केलोरी को या तो वहीं केलोरी में change कर देते 1000 से multiply करके या फिर यहाँ पर 2 केलोरी को हम लोग बदल देते किस में कीलो केलोरी में 2 से divide कर देते 1000 में यह 2 को divide कर देते 1000 से तो ये सब बात तो हो ही गई, अब जो formula पढ़े थे आप कल, क्या था formula, log k2 by k1 is equal to ea by 2.303r into 1 by t1 minus 1 by t2, अब सारा value put कर दीजिए, k2 ही आपसे पूछा जा रहा है, तो उसको रहने देजिए, k1 कितना, बुलिए, आप एक काम कीजिए, इस calculation को और आसान करना है न, तो k1 का मान अभी आप मत रखिए, k1 रहने, ऐसे तो k1 दिया हुआ है न, लेकिन k1 का value रख दीजिएगा, तो calculation और lengthy हो जाएगा, हाँ, बाद में उसको कर लेंगे, k1 का value रख देंगे, ये का value कितना, जूल में ही रख दो, 10 to the power 5, by 2.303, आरक अभे लिए, 8.31, अब एक चीज़ गौर करो, ये जूल में था तो ये जूल में रहा, यदि ये किलो केरो, किलो जूल में ही रहता, तो 100 रहता, तो यहाँ पर हमको इस जूल को बदलना परता किस में, किलो जूल में, अच्छा नीचे यदि हम 1000 से डिवाइड करेंगे, तो ये तो फिर उपर जाके वही हो जाएगा, गुना में बदल जाएगा, इसलिए नहीं हम करे थे, दोनों में से कोई एक काम करना है, तो सब बात एक ही है, फिर, इन्टू 1 बाइ T1 कितना? 298 और मैनस 1 बाइ 310, क्या कोई दिकत है? अब यहाँ से लॉग K2 बाइ K1 बराबर, 10 का पावर 5, अब इसको कुछ मल्टिप्लाइ करेंगे तो कुछ तो होगा ये, अब ये करना पड़ेगा आपको, और नीचे कितना हो जाएगा 298 इन्टो 310 और ये हो जाएगा 310 माइनस 298, अब गोना भाग किजिये न, अब न मजा आएगा, खली केमेस्ट्री पढ़िएगा, किजी आगे, देखो, इधर वाला सारा चीज किलियर कर लो, ठीक है, उसके बाद क्या करना, K2 बाइ K1 करके, समझ रहे हैं, हम क्या कह रहे हैं, K2 by K1 को अलग कर लेना, लोग उधर जाएगा, तो एंटी लोग में बदल जाएगा, एंटी लोग बगरा निकाल लेना, K2 by K1 तक निकाल लेना, और बाद में क्या करना, K1 का वेलियो, पुट कर देना, तो अपने आप निकल जाएगा, जो एगो रिष्ट बचता है, और अभी हम देखेंगे आप सब का कॉपी, तनी बनाईए बढ़ियां से, अच्छे एक चीज़ देखें, इसमें लोग आ गया ना जी, लोग आया की नहीं आया, अब फिर लोग का कंसेप्ट जिसके पास नहीं होगा, वो नहीं कर पाएगा, इसलिए हम बार-बार कह रहे थे, कि लगातार कह रहे थे, कि लोग को देख लिजे, रिभाइज कर लिजे, पता नहीं आप कितना की ये, नहीं की ये, तो हम नहीं जानते हैं, लेकिन इसके बीना आगे की पढ़ाई संभव नहीं है इस चेप्टर में, इसको घर पर बना लेगा, इसी उत्साह के लिए हम तो बोलेवे कियत है, तो सब एक नमर का पकेट मार काम चोर है, ठीक है, कल बना के लगेगा, अगला कॉस्टिन लिखियो, अच्छा एक बना लीजिएगा, घर पर हम कल देख लेंगा, भी एक कॉस्टिन लिखियो और, यह कॉस्टिन आइटी में पूछा था, देखो कॉस्टिन कितना बढ़ियां कॉस्टिन है, मतलब तुम ऐसा हम यह देखो, कॉस्टिन को देखकर न तुम मेंटलीटी को समझो कि आईटी का मेंटलीटी क्या होता है, कोई भी सेस थियोरी नहीं होता है, कुछ खास बात नहीं होती है, जो तुम पढ़े हो, उसी को पूछेगा हो, लेकिन वो इस तरह से पूछेगा कि तुम गोल जा देगा, तुम गोल लगएगा कि इस बात हमको पते नहीं है, जानते ही नहीं है, स्कुतन लिक एग, कुछ रूचे है, लेकिन ए र रेकि आपी याच़्ेट, लेकिन, कुछ तुम एल्कौ ऑरर पे डिस थि Aside C, the rate constant of a reaction at 27 degree C is 2.3 into 10 to the power minus 3 2.3 into 10 to the power minus 3 and at this temperature and at this temperature 0.001% of reactant molecules 0.001% of reactant molecules 0.001% of reactant molecules are able to 0.001% of reactant molecules are able to 0.001% cross over the energy barrier 0.001% cross over the energy barrier existing between existing between reactant and product 0.011% 0.0001% of rotate 0.011% cross over the energy barrier rate constant what can the maximum value of rate constant obtained by what can the maximum value of rate constant obtained by increasing temperature increasing temperature सबसे पहले question के language को समझेए जो थेवरी आप पढ़े हैं उस थेवरी से आप इस चीज को जोड़ने का प्रियास कीजिए आपको सब चीज बिलकुल ट्रांस्पेरेंटली देखता चला जाएगा देखो इधर देखिए सबसे पहला जो line है question का क्या है बताई तो और question का सबसे first line the rate constant of a reaction यानि आपको क्या दे दिया केक आभे लियो कितना दिया क्या आप कितना दिया बोलिये न धंग से बोलते नहीं तू अब बोलेंगे हम ऐसे ही सुनिया अप लोग बैटरी ये वुदर से निकालना पड़ेंगा उतना टाइम नहीं केक का वेल्यू कितना दिया हुआ है 2.3 to 10 to the power माइनस 3 टेंप्रेचर कितना दिया हुआ है इसको 300 केलविन लिख सकते हैं अब आज नहीं जाता है कर सकते हैं मुआत आज़ों कर सकते हैं अब जा रहा है अब जा रही है आवास तो चलिए अब इदर देखिए केक अव हेल्यू दे दिया टीक अव हेल्यू दे दिया अच्छा ये एक और बीच में चीज दिया हुआ है देखिए तो क्या दिया हुआ है 0.001 percent of the molecule देखिए तो question लगे तो हम थोरब पर के इसको समझाते हैं कि क्या क्या है question है कि the rate constant of a reaction at 27 degrees temperature दे दिया 27 degrees C per K का मान आपको दे दिया कहता है कि इसी temperature पर at this temperature मतलब किस temperature की ये बात कर रहा है 27 degrees C per 0.001 percent of the molecules are able to cross the energy barrier existing between reactant and product इसका मतलब यह हुआ कि 27 degrees C temperature पर जितना भी reactant molecule लिया गया उसका 0.001 percent molecule ऐसा है जो product में बदलने के लिए तयार है मतलब जो reactant से product में बदल सकता है मतलब energy barrier को cross कर गया है जो reactant और product के बीच का barrier होता है reactant और product के बीच का barrier कौन होता है activation energy यानि 0.001 0.001 percent molecule 27 degrees C पर इतना energy gain कर लिया है कि वो अब convert कर सकता है किस चीज में प्रोड़क्ट में अब याद कीजे के बराबर A into E to the power minus E A by R T ये फ़र्मूला पढ़े थे अब याद कीजे ये क्या था ये क्या था ये था fraction of molecules having energy equal to or greater than the three sold energy ये ही था न एक्चल में ये जो value दिया हुआ है ये इसी चीज से संबंधित है अंतर क्या है सो सुनिए यह क्या दिया हुआ है percent और यह क्या है fraction इस percent को किस में बदलना पड़ेगा fraction में तो जरा बताइए कि सो में इतना molecule energy barrier को cross कर गया यानि सो molecule में इतना molecule product में बदल सकता है तो बताइए एक molecule यदी लेते तो कितना बदलता hundred से divide करना पड़ता और hundred से divide करना पड़ेगा यदी इसको तो fractional value इसका कितना आ जाएगा बताइए यह आजाएगा 0.0000001 यहीं आएगा एक्चल में यह है e to the power minus ea by rt यह value है यह एक्चल में इसको हम बोलते हैं fraction of molecules having energy or equal to equal to or greater than the three sold energy और यह दिया हुआ है percentage of molecules having energy equal to or greater than the three sold energy बस क्या किया है इसे का language change कर दिया है language change करके आपको कह रहा है कि यह energy barrier को पार कर गया जो reactant और molecule के बीच में exist करता है तो ऐसी स्टिती में यह दे दिया अब आप इसको निकाल देजे k is equal to हुटता है a into e to the power minus e by rt यह इन होता है k बराबर a into e का value कितना 0.0001 अर्चा एक और 0 परेगा एक और 0 परेगा यह 1 अब बताइए k का value आपको question दे रखा है कितना k का value रख दीजिए k का value रखेगा तो यह निकलेगा 2.3 into 10 to the power minus 3 यहां से a का value निकल सकता है अच्छा इसको लिग दे 10 to the power minus 5 लिख सकने हैं कि नहीं तो यहां से a बराबर क्या हो जाएगा 2.3 into 10 to the power minus 3 और इधर बटा में आएगा 10 to the power minus 5 10 to the power minus 5 आएगा तो इसे इसनिते में यह उपर जाएगा प्लस में बदल जाएगा 230 जाएगा च्छा यहां से a का value आपको निकल जाएगा 230 थोड़ा question में देखे तो आपसे क्या पूछ रहा है question में आपसे पूछ रहा है what can the maximum value of rate constant obtained by increasing temperature मतलब temperature को हम increase करते जा रहे हैं करते जा रहे हैं तो आपसे पूछता है कि k का maximum value क्या हो सकता है अच्छा आप याद कीजिए temperature को जब हम infinite कर देते थे तो k और a बराबर हो जाता था क्या temperature को आप infinite से भी जाता कर सकते हैं यानि आपसे infinite temperature पर k का मान पूछ रहा है rate constant ही न आपसे पूछ रहा है और infinite temperature पर k का value a के value के बराबर होता है यानि हम निकालेंगे a तो निकलेगा k इसका सही answer यही है a का value यदि 230 आया तो k का maximum value a ही होता है इस हिसाब से k का value हो जाएगा 230 क्या बोला degree c क्या कुछ बोल रहा है कुछ बोले थे बोले नहीं हम समझा देते हैं यदि आपको कोई confusion है अब आप एक बात सोचिए कि इसमें ऐसा कौन सा बात है जो नहीं बताया हुआ है लेकिन तरीका आपको समझना पड़ेगा इस तरह के question पर जब तक आप practice नहीं करेंगे आपसे question ही नहीं बनेगा अब देखो कितना confusion वाला question था question पूछ रहा है के जबकि के निकल ही नहीं सकता है इसमें निकलेगा कौन चीज अब जो आदमी इस बात को जानते हैं कि temperature को infinite करके जो हम के का value निकालते हैं तो वही A होता है याद है आपको ढग से कि ये बात हम बोले थे वहाँ पर कि के का जो maximum value होता है वह A के बराबर होता है और ये तब हमको प्राप्त होता है जब हम temperature को infinite कर देते हैं तो इस सब बात को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कल इस chapter का next part स्टार्ट हो जाएगा जहां पर हम लोग पढ़ेंगे order of reaction और उसके derivation को आईए कल